नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने आ चुका हूं एक बहुत ही शानदार जॉब अपॉर्चुनिटी का अपडेट लेकर। हाँ दोस्तों, डेलॉइट एक बार फिर से हायरिंग करना स्टार्ट कर दी है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इन डिटेल बताने वाला हूं कि कौन-कौन इसमें एलिजिबल होने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर है। प्लीज आपको हर एक चीज दोस्तों मैं इन डिटेल बताऊंगा। उससे पहले बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पर डेली बेसिस पर jobs as well as internship updates post करते रहते हैं। तो दोस्तों डेलॉइट एक बार फिर से आ चुका है Biggest Hiring अपडेट के साथ। अब आप सभी बोलोगे सर डेलॉइट ने तो अभी लास्ट टू वीक्स थ्री वीक्स पहले भी हायरिंग निकाली थी, अब ये एक बार फिर से हायरिंग लेकर क्यों आ चुका है? तो दोस्तों Deloitte is back with national level assessment hiring. तो दोस्तों डेलॉइट इस बार जो आया है वो दोस्तों इन्होंने इस बार लिंक्डइन पर भी पोस्ट किया है कि दोस्तों ये लोग आ चुके हैं national level assessment is back for a second time and registration are now open. दोस्तों लास्ट टाइम भी दो रोल्स के लिए हायरिंग हुई थी, that is analyst as well as analyst trainee risk and financially advisory, जिसका पैकेज सिक्स एलपीए है। एंड दोस्तों जो दूसरा रोल है दैट इज एनालिस्ट ट्रेनी, यहां दोस्तों आपको जो पैकेज मिलता है वो दोस्तों फोर से सिक्स एलपीए तक का देखने को मिलता है। तो दोस्तों अभी मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा कि इन दोनों हायरिंग में डिफरेंस क्या है, कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है। लास्ट डेट दोस्तों टेंथ ऑफ जनवरी है, आज दोस्तों हो गई है सिक्स। मैं आपको हर एक दिन अपडेट देता रहूंगा अपने टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, जब तक दोस्तों आप रजिस्टर नहीं करते हो लास्ट डे लास्ट डे के पिन आपको देता रहूंगा। आज ही दोनों ग्रुप्स को ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ हु ऑल आर एलिजिबल, क्या क्या चीजें होने वाली है इन डिटेल दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों सारी चीजें डिस्कस करेंगे, बस वीडियो को थोड़ा सा लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज और है, आप सभी के काफी सारे डाउट्स आ रहे थे, अंशुल सर आप ये हायरिंग पोस्ट तो डाल ही रहे हो, साथ ही साथ अंशुल सर कुछ Data Science की जॉब अपॉर्चुनिटीज के बारे में बता दीजिए, क्योंकि हमें Data Science फील्ड में जाना है। तो दोस्तों Data Science की अगर आपको प्रिपरेशन करनी है बहुत अच्छे से, साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको प्लेसमेंट असिस्टेंस चाहिए तो दोस्तों आप ओडिन स्कूल के Data Science Bootcamp के लिए रजिस्टर कर सकते हो, जहां दोस्तों आपको न्यू ईयर का एडिशनल टेन थाउजेंड डिस्काउंट भी देखने को मिल रहा है। बट आप सभी बोलेंगे सर इसमें कैसे रजिस्टर कर दे, क्या ये एक जेन्युइन प्लेटफॉर्म है? तो दोस्तों मैं आपको इस प्लेटफॉर्म की कुछ सक्सेस स्टोरीज दिखाना चाहता हूं। तो दोस्तों पहले है निपुण गुप्ता, जिनको दोस्तों हंड्रेड परसेंट सैलरी हाइक मिल चुका है ओडिन स्कूल के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों इन्होंने प्रिपरेशन ही यहीं से की थी, रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स पर भी काम किया था। साथ ही साथ दोस्तों एक है निधि, जिनका दोस्तों data science applications are found in all fields. दोस्तों आप सभी को पता है Data Science की जो जॉब है वो दोस्तों आपको ऑलमोस्ट हर एक डोमेन में मिलेगी। तो दोस्तों इन्होंने अप्लाई किया ओडिन स्कूल के बूट कैंप के लिए एंड नाउ दोस्तों she is also placed in Prolifics. And दोस्तों I am from a non technical background, दोस्तों she is from a non technical background, आप देख सकते हो नॉन टेक्निकल स्टूडेंट्स भी प्लेस हो रहे हैं। The support from the mentor is unparalleled.
बाकी है दोस्तों नेक्स्ट कैंडिडेट जो कि प्लेस हो चुकी है कैपजेमिनी में सीनियर एनालिस्ट रोल की मैं। एंड दोस्तों आप सबसे अच्छी बात देख सकते हो, I was a full time mother and had a career gap of six years. दोस्तों अगर आप बिगिनर हो, आप चीजों को भूल चुके हो, कुछ भी है दोस्तों, ओडिन स्कूल आपको चीजें बिगिनिंग से एडवांस तक सिखाएगा। फ्रेशर्स स्टूडेंट्स का भी दोस्तों प्लेसमेंट लग रहा है कैपजेमिनी जैसी कंपनी में। तो मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी, इसके लिए रजिस्टर जरूर करना। सिक्स मंथ का लाइव Bootcamp है। Data Science जॉब दोस्तों आउटकम में आपको यह प्लेसमेंट असिस्टेंस मिलता है 360 डिग्री। फीस की बात करता हूं तो दोस्तों 99,000 प्लस जीएसटी है। साथ ही साथ दोस्तों आपको यह 10 डे रिफंड पॉलिसी मिल रही है। अगर दोस्तों आपको इनका Bootcamp अच्छा नहीं लगता है तो दोस्तों आपको आपकी फीस वापस कर दी जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों जो स्कॉलरशिप है वो दोस्तों 30,000 तक की आप अवेल कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों जैसे ही आप इसमें अप्लाई करोगे दोस्तों आपका एक टेस्ट होने वाला है। टेस्ट में दोस्तों आप मैक्सिमम स्कॉलरशिप 30,000 अवेल कर सकते हो। साथ ही साथ मैक्सिमम एडिशनल डिस्काउंट दोस्तों 10,000 भी चल रहा है। साथ ही साथ दोस्तों ये जो स्कॉलरशिप है ना वो दोस्तों लिमिट करने वाली है सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट 50 स्टूडेंट्स के लिए, दैट इज फर्स्ट 50 सीट्स के लिए। साथ ही साथ एक चीज और दोस्तों बहुत ही अच्छी, जो आप अपनी फीस दे, दोगे वो दोस्तों आप ईएमआई पर भी पे कर सकते हो। एंड दोस्तों नेक्स्ट बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी से, तो मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी इस पे अप्लाई जरूर कीजिएगा, क्योंकि real world projects, placement assistance सारी चीजें दोस्तों यहाँ आपकी करवाई जाएगी। कंपनीज भी दोस्तों काफी अच्छी अच्छी है, डिलॉइट भी दोस्तों यहाँ से हायरिंग करती है, Capgemini, Tech Mahindra, EY, Infosys, काफी सारी कंपनीज दोस्तों यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। लिंक दोस्तों इसका डिस्क्रिप्शन में है, चाहिए दोस्तों इसके लिए रजिस्टर जरूर कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों डिलॉइट के सिलेक्शन प्रोसीजर की तरफ, दैट इज दोस्तों डिलॉइट की हायरिंग की तरफ, जिसकी लास्ट डेट है दोस्तों टेंथ ऑफ जनवरी। एनालिस्ट ट्रेनिंग का रोल है दोस्तों, पहले ही बता देता हूं, ये जो रिस्क एंड फाइनेंशियल एडवाइजरी का रोल है उससे कहीं ना कहीं इसकी डिफिकल्टी कम होती है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों 2023 बैच एलिजिबल होने वाला है। एग्रीगेट दोस्तों आपका एटलीस्ट 60% और इक्विवेलेंट 6 सीजीपीए होना चाहिए, सॉरी 6.5 सीजीपीए। नो एक्टिव बैकलॉग, कोई भी बैकलॉग आपकी नहीं होनी चाहिए। बैचलर, बीई और बीटेक के स्टूडेंट्स एलिजिबल होने वाले हैं, एमई एमटेक के स्टूडेंट्स, साथ ही साथ एमसीए के स्टूडेंट्स। एंड दोस्तों यहां इन्होंने ब्रांच को स्पेसिफिक भी कर रखा है। नोट इन्होंने एक चीज मेंशन कर रखी है, should not have applied to any consulting profile at Deloitte US India offices in the last six months. दोस्तों जो अभी लेटेस्ट एक डिलॉइट की हायरिंग आई थी वो आई थी एनालिस्ट ट्रेनी, जिसका दूर दूर तक कोई संबंध नहीं था कंसल्टिंग प्रोफाइल से। दैट मींस दोस्तों आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं यहां अगर आप अप्लाई करते हो तो दोस्तों क्या क्या एक्सपेक्टेशंस आपसे रखी जाएंगी। तो दोस्तों एनालिस्ट रोल है, यहां दोस्तों आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, साथ ही साथ एनालिटिकल स्किल्स, दैट इज आपकी एप्टीट्यूड स्किल्स भी अच्छी होनी चाहिए। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट आपको दोस्तों यूज करना आना चाहिए। कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दोस्तों इन्होंने यहां मेंशन नहीं कर रखी है, बट दोस्तों बेसिक रिक्वायरमेंट है।
साथ ही साथ अगर मैं बात करता हूं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सब्जेक्ट्स की, तो दोस्तों थोड़ी बहुत डेटाबेस की आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको अच्छे से आनी चाहिए। बात कर लेते हैं मेजर स्टूडेंट्स का ये डाउट होगा, अंशुल सर हमने लास्ट हायरिंग में अप्लाई किया था, क्या हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं? तो दोस्तों इसमें जरूर अप्लाई करिएगा। अब बात कर लेते हैं सीधा सिलेक्शन प्रोसीजर की। दोस्तों ये मैं अच्छे से डिस्कस करूंगा। पहला है रजिस्ट्रेशन, ठीक है, नेक्स्ट है शॉर्ट लिस्टिंग। अब आप सोच रहे होंगे अंशुल सर शॉर्ट लिस्टिंग किस चीज की है, तो दोस्तों ये है रिज्यूमे की। एंड दोस्तों हमने ना काफी सारे स्टूडेंट्स की हेल्प की थी रिज्यूमे को शॉर्टलिस्ट करने में, एंड 50 से ज्यादा मैंने शॉर्टलिस्ट किए थे। एंड मीन्स काफी लोगों ने मेरी वीडियो भी देखी थी रिज्यूमे वाली, एंड 100 से ज्यादा स्टूडेंट्स के मेरे पास मैसेज आया था कि अंशुल सर हमारा हो गया है। एंड अगर आपको नहीं मालूम रिज्यूमे कहां से बनाना है, तो दोस्तों एक वीडियो हमने बना रखा है जिसपे ऑलमोस्ट 6000 व्यूज है, तो दोस्तों आप देख सकते हो, इसका लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अगर आपको अपना रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट या फिर रिव्यू करवाना हो तो दोस्तों आप लिंक पर जा सकते हो, नीचे टॉप मेट पर अपना स्लॉट बुक कर सकते हो। प्लीज बट रजिस्टर मत कीजिएगा उससे पहले जब तक आपको नहीं मालूम हो कि क्या-क्या चीजें आपको ध्यान में रखनी है, क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने लास्ट टाइम मिस्टेक की थी एंड दोस्तों उनका risk and financially advisory role में रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं हुआ था। एंड दोस्तों रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट के बाद आपका होने वाला है ऑनलाइन टेस्ट, जिसके बारे में भी दोस्तों सारी डिटेल आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी और इसका updated selection procedure, test pattern सभी के लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। साथ ही साथ Telegram Group को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आज मैं एक शाम को भी वीडियो बनाऊंगा डेलॉइट से रिलेटेड, जहां मैं आप सभी के डाउट्स पूछूंगा। Telegram Group पर भी मैं बार-बार पोल पोस्ट करता रहूंगा और आप सभी के डाउट्स पूछता रहूंगा। फिर दोस्तों जैसे आप ऑनलाइन टेस्ट को क्लियर करते हो, फिर दोस्तों पर्सनल इंटरव्यू है, ठीक है, एंड दोस्तों उसके बाद आपका रिजल्ट डिक्लेरेशन है। बट दोस्तों रिसेंटली अभी एक और हायरिंग डेलॉइट जो डेलॉइट ने जो निकाली थी 15 दिसंबर के आसपास, दोस्तों वहां भी ऑलमोस्ट सेम प्रोसीजर था, बट यहां दोस्तों डिफिकल्टी थोड़ी सी हाई थी। यहां सिर्फ और सिर्फ बीई और बीटेक के स्टूडेंट्स एलिजिबल थे। यहां दोस्तों BE BTech, BE BTech, ME MTech, MCA तक के स्टूडेंट्स दोस्तों यहां एलिजिबल होने वाले हैं। तो दोस्तों मैं समझता हूं ये एक बहुत अच्छी हायरिंग है जो डेलॉइट ने दोबारा निकाल दी है। बात करता हूं टेस्ट पैटर्न की, ऑलमोस्ट सेम है जिस पर दोस्तों हमने वीडियो बना रखा है, आपको दिखा देता हूं। तो मैं दोस्तों आपको डेलॉइट के टेस्ट पैटर्न पर भी दोस्तों हमने एक वीडियो बना रखी है जिस पर ऑलमोस्ट दोस्तों दस हजार व्यूज है, तो दोस्तों आप इसको भी देख सकते हो। तो दोस्तों ये तो था सिलेक्शन प्रोसीजर, ठीक है, सिलेक्शन प्रोसीजर डिस्कस हो गया। अब आपको मेन तो इसी पर ध्यान देना है। अब अभी आप सबसे पहले अपना रिज्यूमे को बना लीजिए एंड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज स्लॉट बुक करके अपना रिज्यूमे को रिव्यू करवा लीजिए, बट प्लीज गलती से भी अपना रॉन्ग रिज्यूमे को अपलोड मत कीजिएगा। ऑलरेडी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अपना रिज्यूमे रिव्यू करवाया था हमसे और रिज्यूमे की एक प्रॉपर वीडियो आपको दोस्तों लिंक प्लीज डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उसको भी जाकर जरूर देखिएगा और इसमें अप्लाई जरूर कीजिएगा। लास्ट डेट है दोस्तों टेंथ ऑफ जनवरी, कोई भी प्रॉब्लम आती है दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन में तो प्लीज कमेंट से कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए अपडेट्स के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।